क्रोना की वज़ा से बहुत सारे लोगों के असर पड़ा तो दिल्ली में भी एक गौरब बंसल नाम का शक्स जिसके उम्रे 40 साथ कड़कर डूमा कोट के करीब उनकी एक ग्रॉसरी की दुकान, राशन शॉप बीवी, बच्चे परिवार में क्रोना से पहले सब कुछ ठीक चल रहा था अच्छी खासी जिन्दगी थी उनकी, गाड़ी भी थी उनके पास ऐसा भी नहीं है लेकिन फिर क्रोना आया, चीजें बदली, गौरब बंसल की जिन्दगी पर भी असर पड़ा बिजनेस ठप हो गया, तुकान में राशन और सामान लेने के लिए उन्होंने कुछ उधार ले रखा था अब सामने से आम अदनी है नहीं, चुकाएं कैसे, धीरे-धीरे कर्द बढ़ता गया इस बीच में उन्होंने छे लाक रुपे लिये, बैंक से परसनल लोन कि कुछ-कुछ करके चुका देंगे और बाकी जो परसनल लोन है, वो भी किस्ट भरते जाएंगे लेकिन बदनसीबी ने यहां भी पीछा नहीं छोड़ा, जब उन्होंने बैंक से लोन लिया परसनल, लोन लेने के एक मेरी के अंदर ही उनके क्रेडिट कार्ड से साड़े तीन लाक रुपे किसी ने विड्रॉल कर लिया, यह उनके साथ फ्रॉड था अब थेल आके एक शक्स ने लोन लिया ताके कर्ज उतार सके और उसमें से आधे पैसे आने साड़े तीन लाक रुपे उनका कोई गबन कर ले, फ्रॉड कर ले, तो परिशानी और बढ़ जाती है, इस गौरब बंसल के साथ हुआ, वो और परिशान हो गया, उन्होंने इस मामले में पुलिस में जाकर रिपोर्ट भी लखाई, कैसे से उनके साथ फ्रॉड हुआ है, पुलिस अपना काम कर रही है, उधर प परिवार जो था, उसमें अब गौरब बंसल डिप्रेशन में आगे, कि जिन्दगी की गाड़ी को आगे कैसे चलाए, और इस कदर डिप्रेशन में आए, कि उन्हें डिप्रेशन की दवा लेनी पड़ी, डॉक्टर को दिखाना पड़ा, थोड़ा वक्त भीता, पर ये डि गौरब बंसल को लगा कि कर्सदारों के तकाजे से बार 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 बड़ा सर पढ़ रहा है, उससे अच्छा है कि जिन्दगी से ही छुटकारा पा ले, गौरब बंसल ने खुटकुशी करने की कोशिश भी की, लेकिन फिर उचे आसानक उन्हें ख्याल आया, कि मैं तो मर ज गौरब बंसल ने कहा कि खुटकुशी करना कोई फाइदा नहीं बलके एक और परिवार को डबल सदमा हो जाएगा, एक तो वो खुट कमाने वाला चला गया, दूसरा कर्स अपने बीवी और बच्चों पे छोड़ गया, तो उन्होंने खुटकुशी का आइडिया कर रहे थे, ऐसी पल में गौरब बंसल ने एक हल निकाला, जो किसी भी कीमत में जायज नहीं ठहरा सकता, बलकि जतने भी मेरे क्राइम तक के फैमिली के मेंबर इस वक सुन रहे हैं, मैं पहले भी कहा हूँ, आज भी कहता हूँ, जिन्दगी में जद्दु जहद, का भी हक नहीं है, तो कभी ऐसी चीजें नहीं करनी चाहिए, लेकिन गौरब बंसल के परिशानी ये थी कि वो बहत परिशान और इस तनाव और दबाओ को जहेल नहीं पाए, खुदकुशी करते तो परिवार वाले उपर डबल वो आ जाता और दूसरा उनको ये भी मालूम था, पढ़े लिखे थे, कि अगर मैं सुसाइट करता हूँ तो मुझे इंशोरेंस के पैसे नहीं मिलेंगे, मेरे परिवार को, और परिवार को पैसे की जरूर जरूरत थी, उन्हें लगता था, उनकी मौत के बाद इंशोरेंस के जो पैसे मिलेंगे, उससे शैद कर्दारो लेकिन अपने हाथों से नहीं, किसी और के हाथों से, खुद से जान लेना मतलब खुदकुशी, किसी और के हाथों से जान लेना मतलब कतल, और कतल के जरीए, गौरब बंसल को लगता था कि बहुत सारी चीज़ों के मसले हल हो जाएगी, इसके बाद प्लानिंग शुरू हो कि गौरब बंसल की जहां पर दुकान थी वहां पर कुछ और लोग थे कड़कडूमा के पास और उन्हीं में एक लड़का टेलर था और एक नावालिक लड़का था जिसके उम्रें करीब 16 साल थी जान पैचान थी गौरब बंसल बाचीत करते थे एक दिन उस नावालिक लड़के से गौरब बंसल ने अपने मन की बात कई कहा कि मेरे परिवार पे तुम एक अहसान कर दो उस नावालिक को समझ में नहीं आया कि क्या बोल रहे हैं उसने का कैसे उसने का मैं पैसे दूँगा तुम ऐसे लोगों को ढूंडो जो मेरा कतल कर देगा अब ये बात सुनकर कोई भी चाया वो क्रिमिनल भी हो थोड़ा सा चौकेगा इसलिए कि सुपारी लेकर कटल करना और बाकी चीजों के एक वजह होती और आम तर पर दूसरों के लिए दी जाती यह अएक शक्स एक और किर गारा है कि मैं पैसे दोंगा मेरगा कटल करा दो मेरि जान ले लो मेरे परिवार प्योल्फान होGAR और बाकाईदा पैसे भी देATA उस नावालिक को कुछ समझ में नहीं आया फिर भी उसने काठी कि जब कई दौर की बात हुई फुर उसने अपने तीन साथियों को चुना और ये तीनों बालिक थे एक सूरज ये भी जस्त बालिगी हुआ ही था अठारा साल उम्रे और ये एक स्टुडेंट था दूसरा एक मनोच जिसके उम्रे किस साल थी और तीसरा एक सबसी बेचने वाला रेड़ी पर सुमित चब्विस साल ये तीनों ही गरीब थे और वो जो लड़का नावालिक था वो भी गरीब था गौरब बंसल ने बात की कि हमारा कतल कर दो परिवार पर रहसान होगा और इससे मेरे बीमे का पैसा मेरे परिवार वालों को मिल जाएगा जिससे वो कर्द उतार देंगे नावालिक ने अपने तीन दोस्तों से बात की तीनों तयार हो गए इसके बात पहला प्लान खुद बताया गौरब बंसल ने कि मुझे गोली मार देना अब ये लोग देशी कट्टा खरीदने के लिए गए जो इलीगल तौर पर बेशते हैं उसके पास पहुंचा ये नावाल ये कट्टा देने से मना कर दिया वो चलाया आप दूसरे आइडिया सोचने लगे गवरब बंसल को पता चला रिवालवर मिल नहीं रहा और किसी के पास है नहीं गोली कैसे मारी जाए दिन बीटता जा रहा है डिप्रेशन का शिकार पिर गवरब बंसल ने कहा कि एक काम करो गोली मत मारो तुम मुझे गलाग होट कर मार दो और रसी से मेरा गलाग होट दो उस नाबालिक ने अपने तीन साथियों से बात की बताया कि वो इस इस तरह से कह रहे हैं वो तीनों तयार हो गए अब इसके बाद आखरी काम बाती था दिन चुना गया 10 जून 2020 जिस दिन गौरब बंसल को मरना था और मारना था चार लोगों को यह पहला ऐसा शायद मामला है जिसमें गौरब बंसल ने अपने कतले के लिए खुद पहले रसी खरीदी रसी खरीद कर वो अपने पास रखा उसने इसके बाद उस नावालिक के थ्रू ही वो सारे लोगों से बात करता था उस नावालिक को उसने बताया कि दस जून की सुबह साड़े आठ बजे दिल्ली में एक नजबगर इलाका है वहाँ पे पास में एक सुनसान जगह है वहाँ पे छोटी सी नदी है थोड़ा सा जंगल थी लेकिन गौरब बंसल अपनी गाड़ी से नहीं गया उसने आटो या जो भी गाड़ी पकड़ी उससे अपने घर से निकला गौरब बंसल रहता यहाँ पे आई पी एक्सेंशन में है इस तेली में है उसके बाद वो दस जून की सुबह साड़े आठ बजे जो जगह बता देना और मेरी लाश को पेड़ पे टांग देना वो चारों फिर एक बार सुनते हैं और सोचते हैं कि क्या वाकई ये मजाख है क्या है लेकिन उससे पहले वो 90,000 रुपए अपने कतल की सुपारी उन चारों को देता है 90,000 कहता है ये तुम पैसे रखो ये मेरे कतल के लिए और तुम लोगों पे मैं कोई लगा रहा हूं क्योंकि तुम मेरे परिवार की मदद कर रहे हो मुझे मार कर ये कहते हैं वो उसने रसी दी फिर उसके बाद वहां से निकलने से पहले जब वो साड़े आट बजे मौके पहुँच रहा था ये लगातार उस नावालिक के संप कि गौरब बंसल की ही लाई रसी से उसका गला गोडते हैं उम बरने से पहले गौरब बंसल ये भी कहता है कि मेरी शिनाख जो है आईडी कार्ड वो मेरा अधार कार्ड है तो तुम मेरी लाश के पास ही रखना ताकि जब भी कोई आए या पुलिस आए तो मेरी शिनाख ता आईडी लेकर आया था, आईडी को उसने अपने पास रखा, उसके अब कहा था, जहां पर मेरी लाश को तुम पेड़ पे टांगोगे, महीं नीचे आईडी रख देना, दो लड़कों ने गला गोटा, गौरब बंसल अपने ही कतले के लिए, खुद कातिल को चुना था, और गौरब बंसल का कतले किया, गला गोटने के बाद गौरब बंसल की लाश को उन्होंने पेड़ से टांग दिया, और जैसा गौरब बंसल ने कहा था, उन्होंने उसकी आईडी को उसी के नीचे रखा, और उसके बाद चारों नहां से निकल गए, 90,000 रुपे, चारों ने आ पाड़े बारा बजे के आसपास उन्होंने पुलिस टेशन जाकर अपने पती की मिसिंग की रिपोर्ट लिखाई, कि उनके पती गायब है, रिपोर्ट लिखने के बाद पुलिस इतर दो ढूंती रही, कोई फैदा नहीं हुआ, अगले दिन सुबा किसी राहगीर ने आईपी एक्सेंशन में जहाँ उनका घर था, वहाँ की पुलिस से संपर्क करती है, केती है एक बॉड़ी मिली है और साथ में आईडी कार्ड मिला है, चुक्के यहाँ मिसिंग की रिपोर्ट अलड़ी दर्स थी, पुलिस की टीम यहाँ से वहाँ जाती है, उनके परिवार को खंगालती है, आखरी कॉल एक लड़के के नाम पे था, उस कॉल को ट्रेस करती है, उस लड़के तक पहुंचती है, वो लड़का कोई और नहीं वही नावालिक था, जिससे गौरब अनसल ने अपनी मौत से आखरी बार पहले मौके पहुंचने के लिए फोन किया था, उ क्योंकि वो भी क्रिमिनल नहीं था, उसका पहला क्राइम था, और क्राइम भी ऐसा कि मरने वाला खुद कहरा कि मुझे मार दो, तो 90 हजार रुपय में अपने तीन साथियों के साथ उसने मारा, वो अपना जर्म कबूल कर लेता है, उसकी निशान दही पर बार में सूरज, म कोई और चीज है, बलकि हमें अपना ही कतले करने के लिए गौरब बंसल ने 90 हजार रुपय दिये थे, पलिस को ये बात पच्चती नहीं है, कोई भी सुनेगा, तो लगेगा कि कोई शक्स अपनी ही सुपारी क्यों देगा, लेकिन फिर उसमें से वो नावालिक बताता है कि गौरब बंसल ने ये कहा था, कि तुम मेरे परिवार पर अहसान करोगे, मुझे मार कर, क्योंकि मेरी मौत के बाद मेरे बीमे की जो रकम है, करोड रुपय, वो मेरे बीवी को मिल जाएगा, वो नोमिनी है, और उसके बाद सारे कर्ज उतर जाएगे, जब ये बात उसने प कर्ज काफी था, कर्जदार जो है, वो तंग कर रहे थे, जो जिन्होंने तकाजा कर रहे थे, जो लोग, बिजनेस भी ठीक नहीं चल रहा था, दुकान भी ठपती, और ये भी सच है कि उसने एक करोड रुपय का एक बीमा करा रखा था, और उसे मालूम था कि इस बीमे की रिकम किस सूरत में मिलेगी, अगर ये सुसाइड हो गया, तो नहीं मिलेगी, जब ये सारी चीज़े आई तो पुलिस ने फिर इस केस को खोला, और बताया, कि ये वो कतल था जो गौरब बंसल ने अपनी मर्जी से खुद कराया, जगा भी खुद चुनी, कतले के लिए रस पूछने के लिए इस कतल के पीछे जो मोटिफ था, वो ये था कि पैसे मिल जाएं, परिवार को, तो क्या वो पैसे मिले, जो मेरी आखरी इस बारे में जानकारी मिली वो ये थी, कि चुके पुलिस ने जो केस बनाया, उसमें ये था कि गौरब बंसल ने अपने कतल के तो यह हो गया कि कतल तो था ये लेकिन कतल खुद करवाया तो एक तरह से ये खुदकुशी की कैटेगरी में आ गया अब ये मामला शायद कोट में है इंशोरेंस कंपनी के ऊपर ये चल रहा है कि ये पैसे मिलने चाही के नहीं मिलने चाही लेकिन सरसरी तोर पर जो कानून के जानकार है, उनका कहना है कि इस केस में एक करोड उपे का वो जो बीमा का जो रकम है, वो शायद मुश्किल है मिलना हो गौरब बंसल के परिवार को, तो जिस मकसद के लिए गौरब बंसल ने ये सब कुछ प्लानिंग किया अपनी जान तक दे दी, वो मकसद आखिर में भी हल नहीं हुआ, तो यह नहायत अफसोसनाक है, इसी के जरीए ये भी है कि इन्शोरेंस में किन-किन सूरत में बीमा की रकम मिलती है, अगर बीबारी आपकी है, हेल्थ इशूस की वज़ा से आपकी डेथ होती है, तो बिलकुल जो बीमा की रकम है, वो मिलती है, एक्सिडेंट किसी भी सूरत में हो, आप सड़क पे, गारी में हो, किसी फैक्टरी में काम करते हो, कहीं किसी भी आफस में काम करते हो, तो भी मिलती है, लेकिन किसके सूरत में नहीं मिलती है, एक अगर कोई सूसाइट करता है, उसको बीमा की रकम नहीं मिलती है, दो, अगर किसी की मौत ह और उसके नौमिनी के उपर शक है कि इसकी मौत में इसका हाथ हो सकता है तो फिर भी उस सूरत में भी जब तक उस नौमिनी को प्लिस क्लेरेंस न मिल जाए बीमा की रखम नहीं मिलती है नशे की वज़ा से अगर मौत होती है बहुत जादा अलकोहल शराप सिग्रेट और उसम में भी बीमा की रखम नहीं मिलती है कई ऐसे स्पोर्ट्स या इवेंट्स हैं जिसमें आप स्टंट करते हैं जिसमें जान का जोखिम होता है ऐसी सूरत में भी बीमे की रखम नहीं मिलती है क्योंकि आप और रिस्क लेते हैं जान की जो नैचरल डिजास्टर प्राकृतिक आपदा से भुकम, सुनामी, बार, आग, ऐसी बहुत सारी चीजों में प्राकर्टिक आपदा में भी बीमा की रखम नहीं मिलती है। उसमें हलाके कुछ क्लाउज होता है। तो यह वो चीजे हैं जिसमें बीमा की रखम नहीं मिलती है और जिस जिसमें मिलती है वो नैच्रल युबाया